हेलो दोस्तों, स्वागत है आपके अपने YouTube channel target CivilServices में। आज है एक अक्टूबर और एक अक्टूबर से जितने भी Current Affairs के क्वेश्चन बनेंगे सारे क्वेश्चन को इस लेक्चर में हम डिस्कस करने वाले हैं। और साथ ही दोस्तों इन Current Affairs के क्वेश्चन से जो भी एक्स्ट्रा फैक्ट बनेंगे उनको भी हम डिस्कस करेंगे, जो कि आपके exam point of view important होंगे। यहाँ पे हम बात करेंगे जो लास्ट क्लास में आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन पूछा गया था कि प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के फिर से अध्यक्ष कौन बने हैं। ये बन गए हैं दोस्तों अविक सरकार। करेक्ट आंसर है यहाँ पे ऑप्शन वन। और आप देख सकते हैं दोस्तों ये है अविक सरकार, जिनको प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के फिर से अध्यक्ष के रूप में चुना गया है। और यहाँ पे हम बात करें प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की, जिसकी स्थापना 27 अगस्त 1947 को की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। और इसके अध्यक्ष कौन है, तो ये अविक सरकार जी है। और एक बार फिर देख लो दोस्तों, ये है अविक सरकार। और अब स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज के Current Affairs. तो आज का फर्स्ट क्वेश्चन है आपके लिए कि हाल ही में राइट लाइवलीहुड अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो राइट लाइवलीहुड अवार्ड है इसे सम्मानित किया है लाइफ को। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। तो मैं आपको बता दूं कि राइट लाइवलीहुड अवार्ड 2021 से दिल्ली बेस्ड पर्यावरण संगठन legal initiative for forest and environment, ये जो लाइफ है इसका फुल फॉर्म क्या है दोस्तों, legal initiative for forest and environment को यह प्रदान किया गया है। और ये जो राइट लाइवलीहुड अवार्ड है दोस्तों, यह स्वीडन के वैकल्पिक नोबेल पुरस्कार मतलब स्वीडन अल्टरनेटिव नोबेल प्राइज के रूप में भी जाना जाता है। तो याद रखना यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो गया, ऑप्शन टू। और यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये जो राइट लाइवलीहुड अवार्ड है इसकी जो स्थापना है वो किसने की थी दोस्तों, ओले वॉन उएक्सुल ने की थी। और मैं आपको बता दूं कि ये जो ओले वॉन है यह राइट लाइवलीहुड के कार्य निदेशक भी है। और साथ ही दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं ये जो लाइफ संगठन है इसकी जो स्थापना है वो 2005 में की गई थी और किसके द्वारा, तो ऋत्विक दत्ता और राहुल द्वारा इसकी स्थापना की गई थी। और ये जो लाइफ संगठन है दोस्तों यह भारत के सबसे महत्वपूर्ण पर्यावरण खतरों के खिलाफ लड़ भी रहा है। और आपके लिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि हाल ही में खबरों में रहा आकाश प्राइम को किसने विकसित किया है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो आकाश प्राइम है इसे विकसित किया है डीआरडीओ ने, मतलब defence research and development organisation ने। यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि ये जो आकाश प्राइम है यह जमीन से हवा में मार करने वाली एक मिसाइल है और इसे विकसित किसने किया है, तो defence research and development organisation ने। बता दूं दोस्तों कि हाल ही में डीआरडीओ ने उड़ीसा के चांदीपुर में एकीकृत परीक्षण रेंज से इस मिसाइल का भी परीक्षण किया था। और साथ ही मैं आपको बता दूं कि आकाश मिसाइल के इस उन्नत संस्करण को डीआरडीओ द्वारा डिजाइन किया है और विकसित भी किया गया है। और इसके साथ ही यहाँ पे हम बात करते हैं रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन की, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन में की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है, तो ये जी सतीश रेड्डी है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
क्वेश्चन है कि हाल ही में ट्यूनीशिया की पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो ट्यूनीशिया है इसकी पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है नजला बोडेम रोमधाने। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन वन। और आप देख सकते हैं दोस्तों ये है नजला बोडेम जो कि ट्यूनीशिया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। तो मैं आपको बता दूं कि ये जो नजला बोर्ड में रोमधाने है यह 29 सितंबर 2021 को ट्यूनीशिया की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी है। और ट्यूनीशिया दोस्तों अफ्रीका का सबसे उत्तरी देश है और इसकी जो सीमा है वो अल्जीरिया, लीबिया और भूमध्य सागर से लगती है। और इसमें एटलस पर्वत का पूर्वी छोर और सहारा रेगिस्तान का उत्तरी भाग भी शामिल है। तो याद रखना है आपको कि ट्यूनीशिया की जो पहली महिला प्रधानमंत्री कौन बनी है, तो ये बन गई है नजला बोडेम रोमधाने बन गई है। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने मिड डे मील योजना का जो नाम बदलकर वो अब क्या कर दिया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि ये जो मिड डे मील योजना थी इसका नाम बदलकर अब कर दिया है पीएम पोषण स्कीम। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन थर्ड। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले आपको याद रखना है कि ये जो मिड डे मील योजना है इसकी जो शुरुआत है वो कब की गई थी? तो उन्नीस सौ पंचानवे में की गई थी। और सबसे पहला राज्य कौन सा है ये इस योजना को शुरू करने वाला? तो ये तमिलनाडु राज्य था। और यहाँ पे आपको याद रखना है कि ये जो पीएम पोषण योजना है यह पाँच और वर्ष तक चलेगी। और कब से कब तक दोस्तों? तो यह 2021-22 से लेकर कब तक? तो 2025-26 तक चलने वाली है। और इस योजना के तहत केंद्र प्रायोजित योजना सरकारी स्कूलों के साथ साथ सरकारी सहायता प्राप्त स्कूल में कक्षा एक से आठवीं तक के सभी स्कूली बच्चों को कवर करेगी। तो याद रखना यहाँ पे करेक्ट आंसर हो गया option third PM Poshan scheme. अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में जापान के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? ये बन गए दोस्तों फूमियो किशिदा। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? ऑप्शन टू। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं कि जापान के पूर्व विदेश मंत्री फूमियो किशिदा जापान के नए प्रधानमंत्री बन गए हैं। और यह दोस्तों किसका स्थान लेने वाले हैं? तो योशिहिदे सुगा की जगह लेंगे। और अब दोस्तों यहाँ पे हम बात कर लेते हैं जापान की, जिसकी राजधानी है टोक्यो और यहाँ की जो करेंसी है वो जापानी येन है और यहाँ के जो प्रधानमंत्री है वो फूमियो किशिदा है। और मैं आपको बता दूं कि ये जो जापान है इसकी संसद का नाम क्या है? तो ये डाइट है। और जापान का जो सबसे ऊंचा पर्वत है ये याद रखना दोस्तों माउंट फूजी है। काफी बार एग्जाम में पूछा गया है कि जापान की जो संसद है उसका नाम क्या है, तो ये डाइट है। और यहाँ सबसे ऊंचा जो पर्वत है उसका नाम क्या है, तो माउंट फूजी है। ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि विश्व समुद्री दिवस 2021 निम्न में से किस दिन मनाया गया है? तो मैं आपको बता दूं कि ये जो वर्ल्ड मैरीटाइम डे है दोस्तों ये मनाया गया है 30 सितंबर को। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन फोर।
तो अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन द्वारा हर साल विश्व समुद्री दिवस मनाया जाता है और दुनिया भर में अलग अलग सरकारें समुद्री दिवस मनाने के लिए सटीक दिन चुनती है। हालाँकि यह आमतौर पर सितंबर के अंतिम माह के दौरान और इस महीने के अंतिम गुरुवार को मनाया जाता है और विश्व समुद्री दिवस 2021 इस बार दोस्तों 30 सितंबर को मनाया गया है। तो ये आपको याद रखना है। और इस दिवस का जो मुख्य उद्देश्य है वो क्या होता है? तो समुद्री वातावरण की रक्षा करना और साथ ही समुद्री उद्योग तथा शिपिंग सुरक्षा के लिए लोगों को जागरूक भी करना इसका मुख्य उद्देश्य होता है। करेक्ट आंसर याद रखना है आपको कि विश्व समुद्री दिवस 2021 कब मनाया गया है? तो ये 30 सितंबर को मनाया गया है। और आपके लिए अगला क्वेश्चन है दोस्तों कि हाल ही में ग्रीस ने तीन युद्धपोत खरीदने के लिए किस देश के साथ रक्षा समझौता पर हस्ताक्षर किए हैं? तो मैं आपको बता दूँ कि ग्रीस ने तीन युद्धपोत खरीदने के लिए दोस्तों ये ये जो रक्षा समझौता किया है वो किसके साथ किया है? तो फ्रांस के साथ। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। तो मैं आपको बता दूँ कि रक्षा सौदे में तुर्की के साथ बार बार तनाव के बीच पूर्व, पूर्वी भूमध्य सागर में अपनी रक्षा क्षमताओं को बढ़ाने की रणनीति के तहत तीन फ्रांसीसी युद्धपोतों को खरीदने का जो निर्णय लिया है वो किसने किया है दोस्तों? तो ये ग्रीस ने किया है। और यहाँ पे दोस्तों हम बात करें फ्रांस की, जिसकी राजधानी है पेरिस, और यहाँ की जो मुद्रा है वो यूरो है, और यहाँ की जो प्रधानमंत्री है वो है इमैनुअल मैक्रोन। ये आपको फ्रांस से याद रखना है। आपके लिए नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि विश्व हृदय दिवस 2021 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 29 सितंबर को। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। तो याद रखना आपको कि वर्ल्ड हार्ट डे 2021 कब मनाया गया है? तो ये मनाया गया है 29 सितंबर को। उद्देश्य है कि लोगों को हृदय की सेहत के प्रति बताना और हृदय से जुड़ी समस्याओं को कम करने के लिए उन्हें जागरूक करना इसका मुख्य उद्देश्य है। यहाँ पे हम बात करें दोस्तों कि 2021 की थीम क्या है, तो ये है दोस्तों यूज हार्ट टू कनेक्ट। याद रखना आपको 2021 की जो थीम है वो है यूज हार्ट टू कनेक्ट, इस वर्ष की थीम है। और यहाँ पे दोस्तों हम बात करें मानव हृदय की, जिसका भार लगभग 300 ग्राम होता है। और साथ ही मैं आपको बता दूँ कि यह कहाँ पर प्रेजेंट होता है, तो चेस्ट पे। और साथ ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों कि ये जो मानव हृदय होता है यह कभी भी रेस्ट नहीं करता, मतलब इट नेवर रेस्ट. और यहाँ पे याद रखना है आपको कि ये जो मानव हृदय है इसकी स्टडी को क्या कहा जाता है, तो ये कार्डियोलॉजी कहते हैं। ये सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों जो आपको याद रखना है। और यहाँ पे दोस्तों हम बात करें कि ये जो हार्ट बीट होती है, मतलब हृदय के सिकुड़ने व फैलने को हम क्या कहते हैं, तो हृदय स्पंदन कहते हैं। स्वस्थ मानव उसका कितना होता है, तो बहत्तर टाइम्स पर मिनट होता है। और स्टेथोस्कोप के द्वारा स्पंदन को सुन सकते हैं, ये भी आपको पता होना चाहिए। दोस्तों क्या हाल ही में स्वच्छ सर्वेक्षण का सातवां संस्करण किसने शुरू किया है? तो ये शुरू किया दोस्तों हरदीप सिंह पुरी ने। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन थर्ड। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आवास एवं शहरी मामलों के मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने दिल्ली में स्वच्छ सर्वेक्षण का सातवां संस्करण लॉन्च किया है। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन थर्ड।
और अब बात करते हैं आज के लास्ट क्वेश्चन की। और आज का लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपके लिए कि हाल ही में सरकार ने दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन मतलब डीएमआरसी के प्रबंधक निदेशक का कार्यकाल कितने महीने के लिए बढ़ा दिया है? तो दोस्तों मैं आपको बता दूं ये कितने महीने के लिए बढ़ा दिया है, तो छह महीने के लिए। करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे ऑप्शन टू। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इनका जो कार्यकाल है वो तीस सितंबर को समाप्त होने वाला था, लेकिन अब इसे कितने दिनों के लिए बढ़ा दिया है, तो छह मंथ के लिए बढ़ा दिया है। और अब इसका जो कार्यकाल है वो कब तक हो गया दोस्तों, तो इकतीस मार्च 2022 तक कर दिया गया है। तो याद रखना है दोस्तों आपको कि दिल्ली मेट्रो रेल कॉरपोरेशन के प्रबंधक निदेशक मंगू सिंह का कार्यकाल छह महीने के लिए बढ़ा दिया है। और अब बात करते हैं दोस्तों आज के क्वेश्चन ऑफ द डे की। आपके लिए क्वेश्चन है कि हाल ही में एनसीसी के चौंतीसवें महानिदेशक के रूप में किसने पदभार ग्रहण किया है? इसका सही जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है और साथ ही दोस्तों आपको बताना है कि ये जो एनसीसी है इसका मोटो क्या है। इन सभी क्वेश्चन का जवाब आपको कमेंट सेक्शन में देना है। तो आज का लेक्चर यहीं पर एंड होता है। अगर आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिए दोस्तों, शेयर करिए। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thank you so much guys for watching this video. Bye bye, take care.